अस्सलाम वालेकुम guys and welcome to my channel which is Nikhat Perween. तो कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी ये egg फ्राइज़ की रेसिपी। आपने फ्रेंच फ्राइज़ तो बहुत खाया होगा बट egg फ्राइज़ नहीं खाया होगा और इस तरीके से तो बिल्कुल नहीं खाया होगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। उम्मीद आप सबको रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करें, बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। Egg फ्राइज़ बनाने के लिए हमें सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स चाहिए होगा अंडा। तो यहाँ पे मैंने सात अंडा लिया है। तो ये सातों अंडों को मैं ऐसे तोड़ लूँगी बीच से और इसमें कोई भी एक्स्ट्रा स्पाइसेस नहीं जाएगा। तो बस देखिए लास्ट वाला अंडा जो है मैं तोड़ ले रही हूँ। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक जो है अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें, आपको जैसे जितना नमक चाहिए होगा उसी हिसाब से। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे फ्लेक्स। तो ये चिली फ्लेक्स है, इसको मैंने हाँ वन एंड हाफ़ टी स्पून डाला है। और उसके बाद हम ऐड करेंगे ऑरिगेनो। तो ये ऑरिगेनो हर्ब्स है, अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं हो तो आप यहाँ थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप थोड़ा अच्छे से इसे मिक्स करें, at least five to ten minutes तक इसको अच्छे से मिक्स कर ले ताकि ये थोड़ा फ्लफ़ी हो जाए अंडा। तो ये बैटर जो है रेडी हो गया है। अब हम इसे इसे कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे स्टीम के लिए। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है एक प्लास्टिक का ये कंटेनर। तो ये प्लास्टिक का है, आपके पास स्टील का हो तो आप इसी हिसाब से स्टील का ले लें और उसके बाद आप, या फिर आपके पास स्टीमर हो तो आप स्टीमर में स्टीम कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, ऑयल ग्रीस कर लेंगे ताकि जो बैटर हम इसमें डालेंगे अंडों का वो स्टीम होने के बाद चिपके नहीं, आसानी से निकल जाए। तो आप या तो हाथ के हेल्प से भी कर सकते हैं या फिर ब्रश के हेल्प से कर सकते हैं। इसको ग्रीस कर देना है, अच्छे से तेल लगा देना है पूरे कंटेनर में और इसे हम अभी इस बैटर को इस कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और अब हम इसे बंद कर देंगे ढक्कन से। अगर आपके पास इसका लीड नहीं हो तो आप कोई भी घर का छोटा बर्तन से उसको ढक करके स्टीम कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसका प्रोसेस बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में हम ऐड करेंगे वन ग्लास पानी, यानी कि एक ग्लास पानी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। और ये वाला जो है इस तरीके का स्टील का पतीली रखने का आता है स्टैंड, तो ये स्टैंड के ऊपर हम इसको रख देंगे। डायरेक्ट आप कढ़ाई को के ऊपर ये वाला कंटेनर नहीं रखिए या कोई भी बर्तन डायरेक्ट नहीं रखिएगा, वो स्टीम वाला रख के रखिएगा। और अब हम इसको लो फ्लेम पे टेन मिनट्स तक स्टीम करेंगे। तो जब तक स्टीम हो रहा है तब तक हम यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का एक घोल बना के रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने टू टेबल स्पून के करीब यहाँ पे कॉर्नफ्लावर डाला है। कॉर्नफ्लावर यहाँ पे ऐड किया है, अगर कॉर्नफ्लावर नहीं हो तो मैदा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक्स जो बचा हुआ था वो ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नमक डाला है। और नमक यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। और मैंने इसे पानी से मिला लिया अच्छे से।
तो बस इसी तरीके से मिला लें और मिला के ये ज़रूरी मतलब यानी कि घोल रेडी कर लें। तो ये रेडी हो गया है, हम इसे साइड में रख देते हैं और यहाँ देखिए ये भी रेडी हो गया है। मैं आपको दिखा देती हूँ उसको। तो अब हम इसको फोक के हेल्प से देखिए यहाँ पे चेक कर रहे हैं। तो इसमें बिल्कुल भी कोई भी बैटर नहीं आ रहा है, कच्चा बैटर। देख सकते हैं चम्मच एकदम साफ़ है, क्लीन आ रहा है। इसका मतलब वो अच्छे से सीम हो गया है वो। तो अब ये गीला नहीं है अंदर से। तो बस हम इसको निकाल के आपको दिखा लेते हैं। ठंडा होने के बाद इसको हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फॉइल पेपर बिछाया हुआ है। इसके ऊपर हम इसको निकालेंगे। तो आप चाहे तो कोई बर्तन में निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसको यहाँ निकाला ऐसे। और अब हम इस पर कट्स लगा देंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से हम इसमें कट्स लगाएँगे। ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला नहीं, मीडियम साइज़ से ले करके हम एक कट लगाना स्टार्ट करेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि वो जो थोड़ा साइड से जो हटाएँगे और जो थोड़ा चौड़ा है ये वाला तो इतना चौड़ा हमें फिंगर्स नहीं चाहिए तो हम इसके बीच से भी कट्स लगा लेंगे ताकि ये जो है फिंगर का जो शेप हो अच्छा आ सके। और देखिए इस तरीके से जो फ्राइज़ है वो भी पतला पतला हो तो इससे लुक अच्छा आएगा इसका। तो देखिए यहाँ पे दो फ्राइज़ बन गया, फिंगर्स बन गया है। तो इसी तरीके से बाकी सबका भी मैं कट्स लगा लूँगी क्योंकि इतना चौड़ा चौड़ा अच्छा नहीं लगेगा तो बहुत ज़्यादा ठीक हो जाएगा ये। तो बस इसीलिए मैं देखिए बीच से कट लगा रही हूँ तो इसका शेप बिल्कुल फ्राइज़ जैसा हो रहा है। तो और अब मैं क्या कर रही हूँ कि छोटा कर ले रही हूँ साइज़ में, अगर आप चाहें तो इसी तरीके से बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे छोटा करना कर दिया है। आप चाहें तो फिंगर्स ऐसे ही रख सकते हैं, आप ये आपके ऊपर है, आप पे डिपेंड करता है। और अब हम इसको देखिए यहाँ पे है, इसको क्रम्स लगाएंगे, ब्रेड क्रम्स। तो सेम प्रोसेस है, यहाँ पे हम कॉर्नफ्लावर के इसमें ऐड डिप करेंगे, उसके बाद हम इसमें ब्रेड क्रम्स डिप करेंगे। आप चाहे तो डबल कोटिंग करें, इससे और भी अच्छा रिज़ल्ट आएगा डबल कोटिंग पे। मैंने यहाँ पे सिंगल कोटिंग किया है, लेकिन डबल कोटिंग करने से रिज़ल्ट और भी अच्छा आएगा, यानी कि और भी अच्छा बन के आएगा ये। तो आप डबल कोटिंग ही करें। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने बना लिया है, सेम प्रोसेस से हम ऐसा बना लूँगी यहाँ पे इसी तरीके से। तो आपको मैं दिखा देती हूँ, सेम प्रोसेस से मैं पूरा बना करके आपको दिखाती हूँ। तो बस देखिए यहाँ पे मैंने सारा रेडी कर लिया है। तेल जो है मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल गर्म हो गया, हो रहा है हाई फ्लेम पे बिल्कुल। और अब हम इसमें देखिए तेल गर्म हो गया अच्छे से, हम इसमें ऐड कर देंगे वो फिंगर्स फ्राइज़ को अब यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है तो ये देखिए फ्राई हो रहा है। इसको हमने लो फ्लेम पे नहीं, बिल्कुल हाई फ्लेम पे करना है और गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। तो इसे हाई फ्लेम पे ही रखें और इसे अच्छे से चलाते हुए करना है, ज़्यादा नहीं चलाना है। बस सेम देखिए ये जो कलर आया बिल्कुल अच्छा परफेक्ट कलर है इसका। इसी कलर में हमें दिखा दिखाना है और निकाल लेना है। तो ज़्यादा नहीं, इतना ही कलर में होगा तो हमें निकाल लेंगे। इसका कलर और टेक्सचर बहुत अच्छा आया हुआ है। इससे ज़्यादा लाल होगा तो आपके ऊपर है, अगर आप चाहें तो लाल कर सकते हैं, लेकिन ये जो कलर है परफेक्ट है।
एक फ्राइज़ या फिंगर का, egg finger का। तो इसे मैंने निकाल लिया। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने फाइनल लुक दे दिया है और ये देखिए मैंने सर्व कर दिया है। आप इसे इंजॉय करें म्योनीज़ या फिर टमाटो सॉस के साथ, ये बहुत मज़े का लगता है। आप भी ज़रूर ट्राई करें। I hope आप सबको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।